Welcome to Career Plus Academy. दोस्तों आज हम करेंगे TGT previous year paper का सोशल स्टडी पार्ट। दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। निम्न में से किस अधिनियम को जवाहरलाल नेहरू ने दासता का चार्टर कहा? ऑप्शन है भारत सरकार अधिनियम 1919, भारत सरकार अधिनियम 1935, regulation act, vernacular press act. तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, सरकार अधिनियम 1935 को जवाहरलाल नेहरू ने दासता का चार्टर कहा था। और देख लेते हैं इससे और क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं हमारे। वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम को लागू किया था लॉर्ड लिटन ने 1878 में, और वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम को समाप्त किया था लॉर्ड रिपन ने 1882। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि वर्नाकुलर अधिनियम किसने लागू किया था, वो किया था लॉर्ड लिटन ने 1878 में, और वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम समाप्त किया था लॉर्ड रिपन ने 1882 में। तो बहुत ही इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन समाप्त करके केंद्र में द्वैत शासन लागू किया गया था। तो कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि द्वैत शासन केंद्र में कब लागू हुआ था, वो हुआ था 1935 अधिनियम के द्वारा। काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन है मेघालय, असम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश। तो इसका राइट आंसर है हमारा option B, Kaziranga national park है हमारा असम में। और जान लेते हैं इससे और क्या क्वेश्चन आ सकते हैं हमारे। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हेमिस नेशनल उद्यान है, जो हमारा लद्दाख में और ये चौतालीस सौ स्क्वायर किलोमीटर पे फैला हुआ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हेमिस नेशनल पार्क, जो हमारा लद्दाख में है। लद्दाख हमारा यूटी है। भारत का सबसे पुराना national park Hailey national park है, जो 1936 में बना था और उन्नीस सौ बावन में इसका नाम चेंज करके जिम कार्बेट नेशनल पार्क रखा गया। और बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारा विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है हमारा केबुल लामजाओ, जो मणिपुर की लोकटक झील के पास है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ बावन में इसका नाम जिम नेशनल पार्क रखा गया। विश्व की एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है हमारा केबुल लामजाओ, जो मणिपुर में स्थित है और मणिपुर की लोकटक झील के पास है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं, भारत में सर्वाधिक चाय उत्पादक राज्य कौन सा है? तो बहुत ही आसान है, इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी असम भारत में सबसे अधिक चाय का उत्पादन करता है। और चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है हमारा पश्चिम बंगाल में। कॉफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन होता है हमारा कर्नाटक में। मसालों का सबसे अधिक उत्पादन होता है हमारा केरल में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में सूडान अफगानिस्तान में ऑपरेशन ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच किस देश ने चलाया था? ऑप्शन है अमेरिका, रूस, पाकिस्तान, इराक। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, अमेरिका ने चलाया था operation infinite reach. Next question करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में आता है। महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कहाँ से शुरू किया? ऑप्शन है चंपारण, साबरमती आश्रम, चोरा चोरी, दांडी। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी साबरमती आश्रम। और साबरमती आश्रम की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सोलह में। और जान लेते हैं इसके बारे में। गांधी जी ने अपने अठहत्तर सेवकों, जिनमें वह मिलर भी थे, के साथ साबरमती आश्रम से तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर दूर स्थित दांडी के लिए प्रस्थान किया था और 24 दिनों की यात्रा के बाद 26 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचकर उन्होंने समुद्र तट पर नमक कानून तोड़ा था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि कितने सेवकों के साथ, तो 78 सेवकों के साथ उन्होंने तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर की दूरी तय की थी। दांडी तक 24 दिनों की यात्रा की थी और 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने नमक कानून तोड़ा था। तो बहुत ही कामरूप किस राज्य का पुराना नाम था? ऑप्शन है बंगाल, बिहार, उड़ीसा, असम। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, कामरूप असम का पुराना नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? ऑप्शन है नर्मदा, गोदावरी, महानदी, कावेरी। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। प्रायद्वीपीय, प्रायद्वीपीय का मतलब होता है जो तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ हो। ये जो पार्ट है हमारा भारत का, तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ है, इसी को प्रायद्वीपीय भारत कहा जाता है। और प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी, लंबी नदी है हमारी गोदावरी। और देख लेते हैं इससे और क्या क्वेश्चन आ सकते हैं।
जो गोदावरी है ये निकलती है हमारी त्र्यंबकम महाराष्ट्र से और बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है और इसकी लंबाई है हमारे चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर और दक्षिण गंगा के नाम से भी गोदावरी को जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, दक्षिण गंगा गोदावरी। और कावेरी नदी पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी से निकलती है। ब्रह्मगिरी कर्नाटक से निकलती है हमारी कावेरी, जिसकी लंबाई है लगभग 800 किलोमीटर और दक्षिण की गंगा कहा जाता है कावेरी को। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, दक्षिण की गंगा कहा जाता है कावेरी को और दक्षिण गंगा कहा जाता है गोदावरी को। बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद आती है हमारी महानदी। महानदी की लंबाई है आठ सौ पचासी किलोमीटर और इसका उद्गम स्थान है सिहावा रायपुर छत्तीसगढ़। बहुत इंपॉर्टेंट है, सिहावा रायपुर छत्तीसगढ़। और हीराकुंड बांध भी हमारा महानदी पे बना हुआ है जो हमारा उड़ीसा में। नेक्स्ट आती है हमारी नर्मदा। नर्मदा निकलती है हमारी अमरकंटक की पहाड़ियों से और इसकी लंबाई है तेरह सौ बारह किलोमीटर और मुहाना जो गिरती है हमारी खंभात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है। और जो नर्मदा है हमारी अरब सागर में गिरती है। और जो हमारी नदियां हैं महानदी, कावेरी और गोदावरी, ये हमारे बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, 1995 में विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? ऑप्शन है महात्मा गांधी, मदन मोहन मालवीय, जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू। तो इसकी स्थापना की थी मदन मोहन मालवीय। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। और ये की थी 1916 में। 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, दादा भाई नौरोजी द्वारा लिखी गई poverty and British rule in India में मुख्यतः किसकी आलोचना की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, ब्रिटिश शासन के आर्थिक परिणामों की। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस के तीन अधिवेशनों की अध्यक्षता की थी।
और इन्हें grand old man of India के नाम से भी जाना जाता है और इन्होंने पुस्तक लिखी थी poverty and un British rule in India. तो बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं, भारतीय तटरेखा की लंबाई लगभग कितनी है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी 7500 किलोमीटर के करीब है हमारी भारतीय तटरेखा। जो भारत की स्थलीय सीमा है वो है हमारी 15,200 किलोमीटर और तटीय सीमा है 7,516 और मुख्य तटीय भूमि जो है भारत की वो है 6,100 किलोमीटर। बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे अधिक सीमा लगती है 4,096 किलोमीटर, चीन के साथ 3,488, पाकिस्तान के साथ 3,323, नेपाल के साथ 1,751, म्यांमार के साथ 1,643, भूटान के साथ 699 किलोमीटर और सबसे कम सीमा लगती है हमारे अफगानिस्तान के साथ 106 किलोमीटर। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में आते हैं। संविधान के मौलिक ढांचे के सिद्धांत को किस मामले ने जन्म दिया? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी केशवानंद भारतीय मामले ने मौलिक अधिकार के ढांचे को जन्म दिया। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट। किस सिख गुरु ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी? ऑप्शन है गुरु नानक देव जी, गुरु रामदेव रामदास जी, गुरु अर्जुन देव जी, गुरु गोविंद सिंह। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी और जो स्वर्ण मंदिर है उसकी स्थापना की थी गुरु अर्जुन देव ने, सिख धर्म की स्थापना की थी गुरु नानक जी ने और सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे गुरु गोबिंद सिंह। तो बहुत नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, गोवा को सर्वप्रथम अपना उपनिवेश किसने अपनाया? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए पुर्तगालियों ने गोवा को सर्वप्रथम उपनिवेश बनाया था और पुर्तगालियों से आज़ाद कराया गया था गोवा को 1961 में। बहुत इंपॉर्टेंट है। चित्तौड़ में कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया? उसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी राणा कुंभा। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ना भूलें। Thank you.